एवरीवन, जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि सीनियर यांग और सारे के सारे एल्डर्स के बीच में बेट लग चुकी होती है और साथ में मूफैंग होस्ट को परेशान कर रहा होता है। वो पूछ रहा होता है कि आखिर लिंजी को ने हर्ट किया कि वो इस समय कोमा में जा चुका है और होस्ट जैसे ही उसे बताने ही वाले होते हैं, यहीं से हमारा ये एपिसोड स्टार्ट होता है। तभी किन्नान कहता है कि उस लिंजी को मैंने हराया है और वो इतना ज़्यादा कमज़ोर था कि वो मेरे एक अटैक को भी बर्दाश्त नहीं कर पाया। ये सुन कर के मुफैंग के तो होश उड़ जाते हैं और वो कहता है कि तुम अभी से बॉडी टेम्परेरिंग रेलम पे हो और वो जियान तियान रेलम पे है, आखिर कैसे हो सकता है? ये इम्पॉसिबल है, ज़रूर तुमने यहाँ पे चीटिंग की है। किन्नान, बेहतर यही होगा कि तुम मुझे बता दो कि आखिर तुमने कैसे यहाँ पे लिंसी को हराया है, वरना तुम्हें मुझसे कोई भी बचा नहीं सकता है। ये कह करके वो यहाँ पे किन्नान के ऊपर भड़क रहा होता है। वहाँ पे उन दोनों के बीच में होस्ट आकर के कहते हैं कि ये जो फाइट हुई थी किन्नान और लिंजी के बीच में, ये फाइट हम सबके सामने हुई थी और किन्नान यहाँ पे जो कह रहा है वो सच कह रहा है। और मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं कि सच में लिंजी किन्नान के एक अटैक को भी नहीं झेल पाया था, जिसकी वजह से वो कोमा में चला गया था। ये सुनकर के मुफैंग के तो होश उड़ जाते हैं और वो अपनी एनर्जी रिलीज करके किन्नान को धमकी दे रहा होता है कि मैं तुम्हें बाद में देख लूंगा, ये तुम याद रखना। तभी होस्ट कहते हैं कि किन्नान जब इस वियांतियान कंपटीशन को जीत चुका था तो उसे टोटल 35 असुरास टोकन मिल चुके थे और यहाँ पे लिंसी उन सारे टोकन को छीनने की कोशिश कर रहा था। इसी वजह से किन्नान और लिंसी के ग्रुप्स में फाइट होने वाली थी, मगर किन्नान ने वहां पे समझदारी दिखाई और सिर्फ लिंजी को अकेले फाइट करने के लिए चैलेंज कर दिया। लिंजी ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लिया और अगर लिंजी इस समय कोमा में है तो वो अपनी वजह से है और वो सच में किन्नान से हार चुका है। अगर आप लोगों को यहाँ पे सारे एल्डर्स को ये बिलीव नहीं होता है कि मैं यहाँ पे झूठ बोल रहा हूँ, तो आप लोग यहाँ पे खड़े हुए जितने भी डिसाइबल हैं उन लोग को अकेले बुला करके उन लोगों से बारी-बारी पूछ सकते हैं कि आखिर वहाँ पे क्या हुआ था। और वहाँ पे खड़े हुए सारे डिसाइबल्स भी यही कहते हैं कि यहाँ पे होस्ट जो कह रहे हैं वो सच कह रहे हैं। यहाँ तक कि लिंजी के जो सपोर्टर भी होते हैं वोंगली और ली, वो लोग भी यही कह रहे होते हैं। सबकी बात सुन करके मुफैंग बोलता है किन्नान मैं तुम्हें देख लूंगा, और ये कहते हुए वो अपने पास हजार मार्शल किंग पिल्स को बाहर निकालता है और कहता है कि सीनियर यांग, जैसा कि मैं इस चैलेंज को हार चुका हूँ तो ये सारे पिल्स अब आपकी हुई। और ये कह करके वो सीनियर यांग की ओर देखने लगता है। और यहाँ पे हमारा बेचारा किन्नान ये सोच रहा होता है क्या यहाँ पे सीनियर यांग ने मुझे लेकर के बेट लगाई थी कि मैं इस कंपटीशन को जीत जाऊंगा तो वो इन सब से पिल लेंगे। यार सीनियर यांग तो बड़े चालाक निकले। मुफैंग उस पोटली को नीचे फेंक करके वहां से चला जाता है और सीनियर यांग उस पोटली को उठा करके सारे एल्डर की ओर देखते हैं और कहते हैं एल्डर आप लोग अपनी हारी हुई पिल्स मुझे कब देंगे? मैं यहाँ कब तक इंतजार करूंगा भला? और ये कह करके वो एल्डर्स की ओर देखने लगते हैं और तभी बेचारे एल्डर्स ना चाहते हुए भी अपनी सारी पिल उसे दे देते हैं, यानी कि सीनियर यांग को, और कहते हैं कि यार हम यहाँ पे मुफेंग की बातों में आ गए थे, हमें यहाँ पे किन्नान को कमजोर नहीं समझना चाहिए था, ये सारी पिल्स हमने बहुत मुश्किल से कलेक्ट की थी। कहते हुए वो सारी पिल्स सीनियर यांग को दे रहे होते हैं और वो बेचारे बहुत ज्यादा अफसोस कर रहे होते हैं। और फाइनली इस मास्टर भी अपनी सारी पिल को यहाँ पे सीनियर यांग को दे देते हैं और सीनियर यांग के पास यहाँ पे तो बहुत सारी पिल हो चुकी थी, लगभग सत्तर हजार पिल। और ये पिल पा करके सीनियर यार तो एकदम खुश हो जाते हैं। फिर यहाँ पे इन सब के बीच में एक बंदा तो एकदम कंफ्यूज और सबसे ज्यादा दुखी होता है, वो होता है हमारा किन्नान। वो तो यही सोच रहा होता है कि सीनियर यांग कितने ज्यादा कंजूस निकले, इन्होंने तो सारी की सारी पिल अपने पास रख ली, वो भी मेरी वजह से जीते हैं और इन्होंने सारी पिल भी रख ली, मुझे भी नहीं दिया, यहाँ पे किसी को भी नहीं बांटा। ये कह करके वो सीनियर यांग की ओर देखने लगता है। अभी हम देखते हैं पैलेस मास्टर उन सारे विनर डिसाइपल्स को जो कि विन तियान कंपटीशन में जीत गए थे, उन लोगों के इनाम उन्हें दे देते हैं। और अब बारी आती है किन्नान की, जो कि पहली पोजीशन को गेन किया था। तभी किन्नान को पैलेस मास्टर एक पिल देते हैं जिसका नाम होता है नाइन ट्रांसफॉर्मेशन गोल्डन पिल। भी पैलेस मास्टर किन्नान से कहते हैं कि इस पिल को तुम तभी कंज्यूम करना, यानी कि रिफाइन करना, जब तुम बॉडी टेम्परेरिंग के टेंथ लेवल पे पहुंच जाना, और तुम्हें ये जियान तियान के फर्स्ट लेवल पे ब्रेक थ्रू करने में काफी ज्यादा हेल्पफुल रहेगी। और ये कह करके पैलेस मास्टर किन्नान को दस हजार और मार्शल किंग पिल भी देते हैं, जो कि इस कंपटीशन में जीतने वाले बंदे को मिलेगा। और इन सारी चीजों को पा करके किन्नान काफी खुश होता है और कहता है कोई नहीं, सीनियर यांग ने अगर मुझे पिल नहीं दी तो क्या हुआ, मुझे दस हजार मार्शल किंग पिल्स मिल चुकी हैं, जिसे मैं अपनी मार्शल स्पीड के साथ रिफाइन करके और भी जल्दी ब्रेक थ्रू कर सकता हूँ और मैं बॉडी टेम्परेरिंग के नाइन्थ लेवल पे जल्द से जल्द पहुंच सकता हूँ। और तभी होस्ट कहते हैं कि जैसा कि आप सबको आपके गिफ्ट्स मिल चुके हैं और आपके रैंकिंग के हिसाब से आप लोगों के रिवॉर्ड्स भी मिल चुके हैं, तो अब आप लोग अपने उसमें जा कर के रेस्ट कर सकते हैं। और तभी हम देखते हैं मिस शियाओ किन्नान के पास आकर के पूछते हैं, किन्नान तुम ठीक तो हो ना, तुम्हें चोट तो नहीं लगी इस कंपटीशन के दौरान? और तभी हम देखते हैं सीनियर यांग इन दोनों की बातें सुनने लगते हैं और कहते हैं कि मिस शियाओ और किन्नान आप लोग मेरे साथ चलें, हम लोग कहीं जा कर के आराम से बैठ के बात करते हैं। और वो साथ में जाओलिंग और चुई उनको भी लेकर के जाते हैं। वहाँ पे सीन शिफ्ट होता हमें दिखाया जाता है जाओलिंग यहाँ पे किन्नान के तो माला जप रहा होता है और वो कहता है सीनियर्स मैं आपको बता दूं, वोंग जो कि एक इविल कल्टीवेटर था, किन्नान ने उसे भी हरा दिया और उसे जान से मार दिया। और साथ में जब उसने लिंजी को हराया तो वो दृश्य देख करके सबके होश उड़ चुके थे। किन्नान ने अपनी सिक्स स्पिरिचुअल स्वॉर्ड को एक साथ मर्ज करके एक जायंट सी स्वॉर्ड में कन्वर्ट कर दिया और वो लिंजी की मार्शल स्पिरिट के तो चिथड़े उड़ा दिए। और तभी जाओलिंग अपनी सिस्टर की ओर देख के बोलता है, सिस्टर किन्नान ने ये कंपटीशन सिर्फ और सिर्फ आपके लिए जीता है क्योंकि वो आपका सर शर्म से झुकने नहीं देना चाहता था। ये सुन करके शियाओ काफी खुश होती हैं और वो कहती हैं, जाओलिंग अभी फिलहाल के लिए तुम बैठ जाओ, तुम बहुत थक गए होगे। और तभी मिस शियाओ चाय बनाने लगती हैं और वो चाय जाओलिंग सोचता है कि उसे ऑफर करेंगी, बट वो किन्नान को ऑफर करती हैं। जाओलिंग बेचारा वहां पे खड़ा होकर के सिर्फ उन्हें देख रहा होता है और तभी मिस शियाओ किन्नान को वो टी ऑफर करने लगती है और किन्नान भी उस टी को ले लेता है। अभी मिस शियाओ कहती हैं, किन्नान जब तुम वेंतियान कंपटीशन में गए थे तो तुम्हारी पावर सिर्फ बॉडी टेम्परेरिंग के सिक्स लेवल पे थी और अब तुम जब वहां से वापस आए और तुम अब बॉडी टेम्परेरिंग के एट्थ लेवल पे हो। मुझे सच में यकीन नहीं हो रहा, मगर मैं खुश हूँ कि तुम दिन प्रतिदिन पावरफुल होते हुए जा रहे हो और मैं तुम्हें थैंक यू कहना चाहती हूँ कि तुमने इस कंपटीशन को जीत करके मेरा मान रखा है। किन्नान मिस शियाओ की ये बात सुन करके कहता है कि सीनियर सिस्टर यहाँ पे थैंक यू तो मुझे बोलना चाहिए क्योंकि आपने ना जाने कितनी बार मेरी मदद की है और आपकी ही वजह से मैं इस सेक्ट में ज्वाइन हो पाया हूँ और इतना ज़्यादा पावरफुल बन पाया हूँ। जब आप मेरे सेक्ट में आई थी तो आपने वहाँ पे भी मेरी बहुत मदद की थी। आपके मेरे ऊपर बहुत सारे एहसान हैं, इसलिए मुझे आपको थैंक यू बोलना चाहिए। और आने वाले वक्त में आपको कोई भी प्रॉब्लम होगी तो उस प्रॉब्लम को सबसे पहले मैं फेस करूंगा और प्लीज़ मुझे याद करना मत भूलिएगा, मैं हमेशा आपके साथ रहूंगा। तभी सीनियर यांग उन दोनों के बीच में दखल अंदाजी करके बोलते हैं कि भाई यहाँ पे और भी लोग बैठे हुए हैं, और लोगों से भी तो तुम बात कर लो। और तभी सीनियर यांग अपनी उन सारी मार्शल किंग पिल्स को बाहर निकाल के टेबल्स पे रख देते हैं। किन्नान ये देख के काफ़ी हैरान हो जाता है। तभी सीनियर यांग कहते हैं, किन्नान मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम ये सोच रहे थे कि ये सारी पिल मैं अकेले रखने वाला हूँ। तभी किन्नान कहता है, अरे नहीं नहीं सीनियर ऐसा कुछ भी नहीं है। तभी ये कह करके सीनियर हंसने लगते हैं किन्नान का ऐसा एक्सप्रेशन देख करके। तभी सीनियर यांग कहते हैं कि किन्नान मैं इनमें से चालीस हजार मार्शल किंग पिल्स तुम्हें देना चाहता हूँ, क्योंकि मैं इन पिल्स का क्या ही करूँगा, मेरे पास वैसे भी बहुत सारी पिल है। और तभी दस हजार मार्शल किंग पिल्स वो मिस शियाओ को दे देते हैं और कहते हैं, मिस शियाओ ये पिल आप रखिए। और चालीस हजार मार्शल किंग पिल्स किन्नान को दे देते हैं। और किन्नान इतनी सारी पिल पा गए क्योंकि एकदम खुश हो जाता है क्योंकि लिए चालीस हजार प्लस दस हजार पचास हजार मार्शल किंग पिल्स, इतनी सारी पिल्स तो उसने कभी सपनों में भी नहीं सोची थी। तभी किन्नान को कुछ याद आता है और वो सीनियर यांग को ग्रीट करके कहता है, सीनियर मैं चाहता हूँ कि मैं इन चालीस हजार पिल्स में से अपने दोस्त जाओलिंग और मिस चू यून को भी कुछ पिल्स दे दूं, प्लीज आप मुझे इस काम के लिए रोकिएगा मत। और ये कह करके वो सीनियर यांग को ग्रीट करने लगता है और तभी सीनियर यांग हंसने लगते हैं और कहते हैं कि तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है इन पिल्स को उन्हें देने के लिए, क्योंकि मैं अपने पास से ही उन्हें पिल्स दे दूंगा। और दस दस हज़ार पिल्स जाओलिंग और चू यून को वो दे देते हैं और कहते हैं कि किन्नान ये इस पिल को मैंने चालीस हज़ार इसलिए तुम्हें दिया है क्योंकि लिए तुम इस पिल के हकदार हो, क्योंकि तुम्हारी वजह से इतनी सारी पिल्स हमें मिली थी।
ये कह करके वो किन्नान की ओर देखने लगते हैं और यहाँ पे जाओलिंग और मिस जू यून तो एकदम खुश हो जाते हैं। वो तो फूले नहीं समा रहे होते क्योंकि उन्हें इतनी सारी पिल जो मिल गई थी। तभी किन्नान अपने सीनियर को ग्रीट करता है और उन्हें थैंक यू बोलता है। तभी सीनियर यांग वहाँ से जाने लगते हैं और कहते हैं, चुनयुन तुम मेरे साथ चलो, मुझे ज़रूरी काम है तुमसे। चुनयुन भी वहाँ से जाने लगती है और जब जाओलिंग चुनयुन को वहाँ से जाते हुए देखता है उसके दिल में लड्डू फूटने लगते हैं और वो भी बेचारा तड़पने लगता है, मगर वो अपनी बहन के सामने कहाँ ही कुछ बोल पाता। वो वहाँ से तुरंत भाग जाता है चुनयुन के पीछे और वहाँ पे मिस शियाओ और किन्नान उसे रोक रहे होते हैं, मगर वो किसी की नहीं सुनता। और तभी किन्नान और मिस शियाओ वो दोनों ही कमरे में अकेले हो जाते हैं और कमरे में पूरा सन्नाटा छा जाता है, कोई एक दूसरे से कुछ नहीं बोलता है। तभी मिस शियाओ कहती हैं, किन्नान तुम मुझे एक बात बताओ। तभी किन्नान उनकी ओर नहीं देखता। तभी वो बेंच पे हाथ पटक के कहती हैं, किन्नान तुम मुझे एक बात बताओ कि तुम आखिर अपने अंदर कितने सारे राज छुपा के रखे हो। तभी किन्नान कहता है, सीनियर सिस्टर मेरे अंदर कोई राज नहीं है, मेरे पास जो भी राज थे वो सब मैं आपको बता चुका हूँ और रही बात इतनी जल्दी ब्रेक थ्रू करने की तो वो मुझे भी नहीं पता। और वो बेचारा यहाँ पे बहुत ज़्यादा मासूम बनने लगता है, कहता है कि भला मैं अपनी मास्टर से कोई राज क्यों छुपाऊंगा, मेरे पास जो भी चीज़ें थी मैंने सब आपको बता दिया। और तभी किन्नान अपने पास से एक पिल निकालता है जो कि शील्ड पिल थी। ये पिल मिस याओ ने किन्नान को दी थी और वो पिल किन्नान को वापस करने लगता है। तभी मिस याओ कहती हैं कि इस पिल को मुझे क्यों वापस करो, मैंने तुम्हें दिया था तुम्हारी सेफ्टी के लिए और क्या पता ये पिल तुम्हारे आगे चल के काम आ जाए, तो इसे अपने पास रखो, समझे। ये कह करके वो अपने बेंच से उठ जाती हैं और फिर वो बैठ के अपने चाय के मज़े लेती हैं और कहती हैं, किन्नान यकीनन तुमने मुझे काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस किया है। यहाँ पे किन्नान मिस शियाओ की ऐसी बातों को सुन करके थोड़ा कंफ्यूज हो रहा होता है क्योंकि मिस शियाओ शायद यहाँ पे किन्नान को पसंद करने लगी थी। इनफैक्ट ये दोनों ही एक दूसरे को पसंद करने लगे थे। तभी मिस शियाओ कहती हैं, किन्नान तुम यहाँ पे कल्टीवेशन अपनी स्टार्ट कर दो क्योंकि तुम काफ़ी ज़्यादा थक चुके होगे, तो बेहतर यही होगा कि अपनी की यानी कि अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी को रीगेन कर लो। और ये कह करके वो उठ जाती हैं और कहते हैं, किन्नान मैं फ़िलहाल के लिए बाहर जा रही हूँ, तुम जल्दी से कल्टीवेट करके मुझसे मिलो। और ये कह करके वो वहाँ से चली जाती हैं। किन्नान बेचारा वहाँ पे बड़ी ही मोहब्बत भरी नज़रों से उन्हें देख रहा होता है और कहता है कि आज मुझे मिस शियाओ की बातें थोड़ी अजीब लग रही थी, आखिर मिस शियाओ कहना क्या चाह रही थी। ये कह करके वो बेचारा एकदम कंफ्यूज हो जाता है। तभी किन्नान कहता है, खैर ये जो भी था उसे जाने दो, फिलहाल के लिए मुझे अपनी कल्टीवेशन पे ध्यान देना चाहिए और अपनी मार्शल स्पिरिट को और भी ज़्यादा पावरफुल बनाना चाहिए। अगर ऐसा मैं नहीं कर पाया और मैंने ज़रा से भी लापरवाही बरती तो मैं मिस शियाओ को आने वाले टाइम में नहीं प्रोटेक्ट कर पाऊंगा। तो मुझे कैसे भी करके अपनी पावर को और भी जल्दी अपग्रेड करना है। और तभी किन्नान अपने पास से कुछ मार्शल किंग पिल्स को बाहर निकालता है और अपनी मार्शल स्पिरिट को अवेक करके उसे रिफाइन करने लगता है। और तभी यहाँ पे ये सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है फैंग लीडर के बेटे किन से मिलने के लिए आता है और कहता है कि सीनियर, जैसा कि हमने प्लान बनाया था कि लिंसी मिस शियाओ के डिसाइबल किन नान को वो हरा देगा, मगर यहाँ पे ऐसा नहीं हो पाया, बल्कि किन नान ने लिंजी को हरा दिया और उसे कोमा में डाल दिया। मुझे ये यकीन नहीं हो पा रहा है। और ये कह करके वो किन की ओर देखने लगता है और कहता है सीनियर ब्रदर आखिर आपने आगे क्या सोचा, क्योंकि लिए किन्नान हमारे लिए बहुत बड़ा खतरा है। और तभी हम देखते हैं वो लीडर का बेटा काफी बड़ा अय्याश होता है, वो लड़की के साथ गुलछर्रे उड़ा रहा होता है और कहता है कि मैं शियाओ को इतनी जल्दी अपने शिकंजे से बाहर नहीं निकलने दूंगा। और रही बात उसके मामूली से डिसाइबल की, मैं सेक्ट लीडर का बेटा हूँ तो कुछ ना कुछ तो तिकड़म लगा ही दूंगा कि मैं उसे सेक्ट से बाहर निकाल दूं। और फिलहाल के लिए तुम थोड़ा रिलैक्स हो जाओ। और यहाँ पे मुफैंग तो छुप ही नहीं हो रहा होता है और ना ही रिलैक्स होता है। वो कहता है कि सीनियर किंग आप जान नहीं रहे हैं, आपने शायद उस किन्नान की पावर को नहीं देखा, और बल्कि किन्नान के साथ सीनियर यांग और चू यून और जाओ लिंग ये सब उसके साथ मिल चुके हैं और सीनियर यांग का भला हम कैसे मुकाबला करेंगे। आप जानते हैं ना कि वो थ्री स्ट्रॉन्गेस्ट डिसाइबल में आता है, हमारे सेक्ट का सबसे ज़्यादा रेपुटेटेड डिसाइबल है, भला हम लोग उससे कैसे डील करेंगे। और तभी सेक्ट लीडर का बेटा किन वहाँ पे मुफैंग की ओर देखने लगता है और कहता है कि मैंने तुमसे अभी कुछ कहा ना कि मैं सेक्ट लीडर का बेटा हूँ, तो यहाँ पे मैं कुछ ना कुछ तो कर ही दूंगा जिससे सीनियर यांग का जो मसला है वो ख़त्म ही हो जाएगा और मैं इन सब चीज़ों को खुद से हैंडल कर दूंगा। तुम यहाँ पे बैठ के मेरे साथ चाय के मज़े लो और इस मौसम का एंजॉय करो और अपने दिमाग को थोड़ा शांत करो। और यहीं सीन शिफ्ट होता है और हमें किन्नान के मेंशन के बाहर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ की उससे मिलने के लिए मिस शियाओ का जूनियर डिसाइबल आया होता है। वो कहता है किन्नान कैसे हो तुम, मैं तो तुम्हें काफ़ी दिन बाद देख रहा हूँ। मैं यहाँ पे तुम्हें ये बताने के लिए आया था कि लीडर्स ने तुम्हारे लिए नया मेंशन अलॉट किया है और उस मेंशन तक ले जाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी है और मैं यहाँ पे तुम्हारा वेट कर रहा था, मगर तुम अंदर कल्टीवेट कर रहे थे, तो मैं नहीं चाहता था कि तुम तुम्हारी कल्टीवेशन में मैं दखल अंदाजी करूँ। और जब तुम यहाँ पे आ ही गए हो तो हम चल के तुम्हारे मेंशन को देख सकते हैं। किन्नान उसकी ये बात सुन करके काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस होता है और तभी किन्नान उसको कुछ मार्शल किंग पिल्स गिफ्ट कर देता है, क्योंकि वैसे भी किन्नान के पास तो बहुत सारी मार्शल किंग पिल्स थी, तो दस बीस पिल्स उस डिसाइबल को दे देता है और कहता है सीनियर ब्रदर सारी पिल मैं इसलिए आपको दे रहा हूँ क्योंकि आप मेरा इंतजार कर रहे थे और आप भी मेरे अपने हैं, इस पिल से आप कल्टीवेट करके अपनी पावर को और भी बढ़ा लें। और तभी वो सीनियर ब्रदर कहता है किन्नान मैंने जैसा कि सुना है कि तुम्हारा ड्रैगन इम्तिहान कंपटीशन में लिंजी से फाइट करने के दौरान वो टूट चुका है, तो अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें कोई अच्छा सा मिस्टीरियस और एशियन ड्रैगन मिल जाए तो तुम आज क्या मेरे साथ एक ऑप्शन हाउस में चलोगे उस ऑप्शन हाउस में कई सारे डीमन पिल्स और कई सारी चीज़ें मिल सकती हैं और अगर हमारा लक अच्छा हुआ तो हमें और भी अच्छी अच्छी चीज़ें और नया चीज़ें भी दिख सकती हैं। तो क्या तुम मेरे साथ उस ऑप्शन हाउस पे चलना पसंद करोगे? तभी किन्नान कहता है कि मैं आज तक किसी भी ऑप्शन हाउस में नहीं गया हूँ, मगर आपके गाइडेंस में मैं ज़रूर उस ऑप्शन हाउस पे जाना चाहूँगा और क्या पता मैं वहाँ से छोटी-मोटी चीज़ों को खरीद सकता हूँ। और तभी सीनियर फैंग कहते हैं तो देर किस बात की, आज हम वहाँ पे चलेंगे। और वहाँ पे किन्नान भी वहाँ पे जाने के लिए रेडी हो जाता है और तभी सीनियर फैंग से कहता है कि आप मेरा यहाँ वेट करें, मैं अंदर से आता हूँ। और यहीं पे हमारा ये एपिसोड खत्म हो जाता है। अब मिलते हैं इसके नेक्स्ट एपिसोड में। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। और थोड़ी तबीयत थोड़ी क्या यार बहुत ज़्यादा ख़राब है, आजकल वायरल चल रहे हैं, इसकी वजह से वॉइस में भी बहुत दिक्कत हो रही है, तो प्लीज़ चैनल को थोड़ा सपोर्ट कर दे, थोड़े से 7-8 सब्सक्रिप्शन बाकी हैं करा दे यार, 1000 सब्सक्रिप्शन हो जाए। और प्लीज़ वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बहुत मेहनत लगती है बॉस, तबीयत ख़राब है तब भी मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ, प्लीज़ सपोर्ट करें। मिलते हैं अब इसके नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you, bye bye, take care.